आप सभी का स्वागत है आपकी यूट्यूब चैनल में। और जैसा कि आपको पता होगा कि आज हमारी 18 September है और आज के जितने भी current affairs है वो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं हम question number first. Question number first आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में एशिया स्नूकर चैंपियन का खिताब किसने जीता है? शायद आपको पता होगा कि जो एशिया स्नूकर चैंपियन का खिताब जो है वो आपको पता होगा एशिया स्नूकर गेम के बारे में। तो उसका चैंपियन का जो खिताब हाल ही में जीता है वो हमारे पंकज अडवाणी जी ने जीता है। तो इस बात को याद कर लीजिएगा आप लोग। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा आपके लिए। क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में रक्षा मंत्रालयों के दो नए दफ्तरों की स्थापना किसने की है? शायद आपको पता होगा कि जो हमारी रक्षा मंत्रालय है वहाँ पर दो नए दफ्तरों की जो है हाल ही में स्थापना हुई है। तो वो किसके हाथों से हुई है? तो आपको पता होगा हाल ही के हमारे पीएम जो है नरेंद्र मोदी जी, उसने हमारे जो है दो नए दफ्तरों की स्थापना की है। तो इस बात को नोट कर लीजिएगा। Option number A Narendra Modi ji आपका सही ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर थ्री, अगर हम डिफेंस मिनिस्टर की बात करें यहाँ पर आईएमपी टॉपिक्स की, तो आपको पता होगा कि जो डिफेंस मिनिस्ट्री है इंडिया की, उसके हाल ही के जो हेड है, उसके जो मंत्री है वो हमारे राजनाथ सिंह जी है, रक्षा मंत्री हमारे। उसकी स्थापना जो है हमारी इंडियन मिनिस्ट्री जो है डिफेंस मिनिस्ट्री 1776 में हुई थी मिलिट्री डिपार्टमेंट की तरह। और 1947 में जब हमारी कंट्री आज़ाद हुई उस साल हमने उसे आज मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है हमने उसे घोषित कर दिया, ओके। और उसकी हेडक्वार्टर जो है वो दिल्ली में आई हुई है। इस बात को भी याद कर लीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट कौन सा बना है? शायद आपको पता होगा कि जो स्टॉक मार्केट है वो हाल ही में जो पांचवा स्टॉक मार्केट है हमारा, वो हमारा इंडिया बन चुका है। तो आपको इस बात की अनुभूति होनी चाहिए कि इंडिया जो है दुनिया का सबसे बड़ा पांचवा जो है स्टॉक मार्केट बन चुका है हाल ही में, और हम बहुत सारा जो है उसमें विकास कर रहे हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में किसने अगले तीन वर्ष में पाँच हज़ार ईवी चार्जिंग स्टेशन बनाने की घोषणा की है? तो वो कौन सा है जिसने फाइव थाउजेंड इलेक्ट्रॉनिक जो है हमारे चार्जिंग स्टेशन बनाने की घोषणा की है नेक्स्ट थ्री ईयर में? तो यहाँ पर आपका जो है एस पी सी एल है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, उसने इस बात की जो है अनुभूति दी है कि वो तीन साल में जो है पाँच हज़ार न्यू जो है चार्जिंग स्टेशन बना देंगे। ओके, तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर, और अगर हम एस पी सी एल की कुछ बात करें तो हमारा जो एस पी सी एल है उसकी जो हेडक्वार्टर्स है वो मुंबई में आई हुई है। उसके सीईओ हाल ही में जो है वो मुकेश कुमार सुराना जी है, 2070 से वो काम कर रहे हैं यहाँ पर 16 से। और उसकी अगर बात करी जाए तो 1974 में उसकी स्थापना हुई थी। और उसकी सब्सिडरी की बात की जाए तो S P C L Rajasthan refinery limited है, S P C L biofuel limited, Avantika gas, ये सभी उसकी जो है सब्सिडरी है। तो इस बात को नोट कर लीजिएगा आप लोग। <coughs> क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो जो फीफा वर्ल्ड कप में जो रैंकिंग दी जाती है तो उसमें हाल ही में कौन सा जो है शीर्ष पर रहा है? तो आपको पता होगा कि जो फीफा रैंकिंग थी उसमें बेल्जियम जो है हमारा वो सबसे शीर्ष पर रहा है। तो बेल्जियम जो है फर्स्ट रैंक पर रहा है। तो इस बात की आपको याद करना होगा फीफा वर्ल्ड कप में। अगर हम बात करें फीफा वर्ल्ड कप की कुछ, तो उसकी जो रैंकिंग दी जाती है उसमें बेल्जियम सबसे पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर फ्रांस है और ब्राज़ील सेवेंटी फोर्टी थ्री पॉइंट के साथ तीसरे नंबर पर है। तो इस बात को याद कर लीजिएगा आप लोग। और फीफा वर्ल्ड कप की और कुछ बात की जाए यहाँ पर तो आप देख सकते हैं इसका जो ट्रॉफी है ऐसी कुछ तरह सी है। और उसकी जो फाउंडर थे वो 1930 में हुई थी, यानी कि नाइनटीन वन ईयर अगो। उसका रीजन जो है इंटरनेशनल है, यानी कि इंटरनेशनल गेम्स उसमें खेली जाती है। और उसका करंट चैम्पियन टून जो है वो फ्रांस है। और मोस्ट सक्सेसफुल अगर कोई फीफा वर्ल्ड कप में रहा हो तो वो ब्राज़ील है। इस बात को याद कर लीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में विराट कोहली ने क्रिकेट के कौन से प्रारूप से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो हमारे जो विराट कोहली जी है उसने क्रिकेट के कौन से प्रारूप से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है? तो आपको पता होगा कि जो विराट कोहली जी है उसने जो है टी ट्वेंटी के जो है कैप्टन रहने से जो है हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा की है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में किसने यूएस आधारित coding T Y N K E R जो है लॉन्च किया है प्लेटफॉर्म है। ये जो है T Y N K E R एक प्लेटफॉर्म है कोडिंग का, तो वो जो है किसने लॉन्च किया है? यहाँ पर आपके पेटीएम ने किया है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जिसकी स्थापना नाइनटीन फिफ्टी में फिफ्टी फाइव में हुई थी उसने भी नहीं किया है, टी सी एस ने नहीं किया है। तो आपका सही ऑप्शन यहाँ पर बायजूस जो है लर्निंग ऐप उसने किया है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में किसे डीडीसीए का नया लोकपाल घोषित किया है? तो आपको पता होगा कि जो डीडीसीए है हमारा उसके हाल ही के जो लोकपाल रहे हैं हमारे, वो हमारे हाल ही के जो है वो इंदु मल्होत्रा जी जो है हमारे उसे घोषित किया गया है। तो आपको इस बात को याद रखना होगा कि डीडीसीए के नए लोकपाल हमारे इंदु मल्होत्रा जी है। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने दिवाली को ध्यान में रखते हुए पटाखों पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो वो कौन सा राज्य है? अगर आपको पता होगा कि जो पटाखे जलते हैं उसमें फॉस्फोरस होता है और उससे जो है पूरे जो हमारा सराउंडिंग है, वातावरण है, उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम होती है और बहुत सारे रोग भी उससे फैल सकते हैं। तो इसको ध्यान में रखते हुए हाल ही में हमारी जो दिल्ली सरकार है उसने पटाखे पर जो है संपूर्ण प्रतिबंध लगाया है। अगर नेक्स्ट कुछ फेरफार होते हैं तो हम आपको भी जानकारी देंगे उसके बारे में। तो हाल ही में दिल्ली ने ऐसा कोई राज्य है जिसने पटाखों पर अभी से प्रतिबंध लगा दिया है। क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में विश्व रोगी सुरक्षा दिन कब मनाया गया? तो आपको पता होगा कि जो हाल ही में रोगों की बहुत सारी जो है महामारी चल रही है वर्ल्ड लेवल पर, अभी कोरोना का संकट गया है, गुजर के गया है अभी। तो हमारी जो सत्रह September थी उस दिन हमने विश्व रोगी सुरक्षा दिन जो है मनाया था। इस बात को याद कर लीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में भारतीय शहरों में महिलाओं के खिलाफ अपराध में कितने प्रतिशत घटाड़ा हुआ है? तो आपको पता होगा कि जो भारत में महिलाओं पर जो अपराध हुआ करते थे उसमें हाल ही में जो है ट्वेंटी वन परसेंट का जो है अभी घटाड़ा हुआ है। तो हमारे लिए अच्छी बात है, इससे हमें गर्व फील होना चाहिए। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाल ही में आरबीआई इनोवेशन हब के रूप में कौन शामिल हुआ है? तो हमारे जो यहाँ पर आपको ऑप्शन नंबर ए दिख रहा है अमित सक्सेना जी, वो जो है आरबीआई इनोवेशन हब के रूप में जो है शामिल हुए हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसकी PDF आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिलेगी। और आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएगा। Thank you, thank you very much आप सभी का।